तो आज के हमारे इस online class में हम आपके साथ discuss करने जा रहे हैं Charts. Charts and Dynamic Charts हमारा जो है last topic चर रहा है Advanced section. तो हम बात करेंगे Charts क्यों? तो कि हमने insert में नुबार कराते समय, बाकी सब चीज़े करा दी भी हमने chart के section को छोड़ दिया था इसलिए चोड़ा था तक कि हम चार्ट साथ को क्रा सके लास्ट में Chart and Dynamic Charts दोड़ें सबसे बिले हम बात करते हैं Charts के उपर चलिए चार्ट तो आप लगा लेते हैं फिर भी चार्ट ते कुछ पार्ट है वो पार्ट हम आपके साथ समझाने जाए सबसे जानते हैं कि ग्राफ या चार्ट हमने नाइन तेन त्वेल से पढ़ी है आखिर होता है जैसे कि हमने नाइन तेन त्वेल में जो पढ़ी थी और ग्राफ ही जो था आपकी एस्टेटिकल में हम इसीज को पढ़े दिए अगर में एक्सला ही बात करूँ या किसी तरह के रिपोर्ट पिन चार्ट की बात पर चार्ट का यू जो पारिंग के लिए इसी करें आकों सामने छोटा साथ डेता है इसको मैं दिया तो आप सीथे बता सकते हैं सबसे हाइर सेल फरवरडी की हुई है, सबसे हाइर सेल Mouse की है ऐसे जो कम सेल है । सबसे Cow Grin Sch caring De fuckサ है पर इसी ऐमाउंट को अगर हम कई डिजिट में कर दें ग्रोसियोattend एट चल paid को यहां पर आपको मदद करता है आपकी ग्राप्स हमने ग्राप्स में गए हमने कॉलम लगा दिया तो यहां दिख गया कि जुलाई का सेइज सबसे ज्यादा है क्योंकि इसके लाइन सबसे उपर का सब्स्क्राइब करके जुलुझा हैं इस डिहा को समझते हैं आदोफार कि आम वह तुसरा होगता है सीज सीज बंद मतलब कि चंडर मतलब कि अब जेत। इस जला की सीज़י पर है और इसको इसलेक्ट करके अगर मैं F11 प्रेस कर दूँ एक नई शीट में चार्ट है रहोगा जो कि सीट चार्ट होगा इसको हम मूब नहीं कर सकते है विक्स चार्ट बड़ एक सीट की उपर है चार्ट वन के नाम सी नई अब इसके चार्ट के बात करें तो इसमें आप देखना है यह आपका चार्ट एडिया है यह आपका प्लॉट एडिया है यह आपका अग्सिस है तो यह आपकी ज drafting शूर्ट से संबसे का तका अका यह यह आपके लाइड करना चाहते हो यह वां यह आयन करना चाहते हो यह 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 लेज्ट पर हमाड़ करना चाहतर हुद plan करना हुद यह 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 मैं इसमें ज्यादा आपको मिलेगा ऊपर चार्ट डिजाइन पे लिप किज़ेगा यहां इतने सारे फॉर्मेट्स इसको अप्लाइगा एक यहां पे इसको अप्लाई किजिए यहां से हड़ा वाप्स लाना है यहां पर वापस आ जाएगा अब चार्ट के बताया आपको की फॉर्मेटिंग के बारे में ने बात कर लिए और एक रिचाइट कॉलम्ट और चीड कर सकते हैं और शीर चार्ट का लिए और बात करता हु आप सब्स्क्रांगे कॉर्मट करता है और वнуться किने सेख़ क्योंगने चाइट कर साइबून Hem आप बात करते हैं अगर आप इंडिविजुबल सब की फार्मिट करना चाहते हैं जिसे आप इसको सिलेक्ट किया यहां चार्ट अगर राइट करके अगर यहां फॉर्मिट चार्ट अरिया भी गिलिक किया तो साइड में हमारे पास जो है जा अपने फिला आपने कोई नहीं या उसकी Transpensive कितनी होनी चाहिए, हो-set कर सकते। विखलेंड फील में बने कि दो कलरों का Mix up कितना होना चाहिए, और कलर का Mix up किया इतना % कि यहां पर ही गो जो दो कलरों आमने डिसाइट किया और दो कलरर होना चाहिए, आप यहां से Disqrs कर सकते। जो सुर्सें टेक्च्टि थाक्टि ट्राइंडि मेंने केयों और वाँडिकर कोया सेंटाभिना की की रखलना हो संब चाहते में संद्रीटें रिखना समय प्रडिकार सेंट्री मेंoma आप यहां से डिस्क्स कर सकते हैं और सेम आपका plot area select करने पे भी सेम चीज़ हो भी और स्रीव चेज़ सेम चीज़ है यहां पे आपकी colors और यहां पे इसके जो 3D shadow है ओ देदीजे यह आपकी properties है कि यहां पे आप कितना gap दना चाहते हैं कितना overlap करना चाहते हैं इस सब यहां से decide कर सकते हैं इंचियों पे हम आएंगे आगे भी फिलहाल इस सब से हटते हैं और हम बास करते हैं कुछ chart के तरिक से जिसे कि मैं इहां पे खटा देता हूं पोटो डेटा देता हूं मामी जै कि मैंने इसको select किया और select करने के बाद हमने यहां आथे इस सब चाहर्ट करें एक हमारे पर यहां recommended chart भी होता है जो डेटा को देख के आपको recommend करता है कि इसमें किस तरा के charts होने चाहिए यहां पे हमारे पास different तरा के chart आथे इस data पे कितना तरा के chart बन सकते हैं वह आपके यहां दिखाया जा रहा है अगर यह आपको अच्छा लग रहा है इसको आप कर लीजिए अगर वाइच कोई बात नहीं आप मैंने चाहर्ट लगाना चाहते है तो चाहर्ट दूसरी चीज जैसके मैंने chart लगा दिया बात में decide हुआ इस में एक और line एड हो सकता है यहां पे अधर हमाल की चारट को घ्रतिक हो आपके अद्युक्त हमा बात्व Game defend himself सेलेट करता हो आप यहां पर क्या सी चार्ट में से करना में इस हैड जिक्या क्या दुपयों से दुपारा से चार्ट लगाना पडेगा जी मलयकुत होता है आप इसी चार्ट को स्लेक्ट करके नीचे के तब रैक करेजिए इसके अंदर आइड हो तीस तरह से आपने अपना चार्ट आइड करता है वाद एक और प्रॉलम होती है कि इसो डेटा टार्गेट जे हमारा ये नॉर्मल है लेकिन अगर माल लिजिए ये हमारा परसेंटेज नीचा होता है 20% माल लिजित आरगेटा जो यहां पर आपका दिक नहीं रहा है क्यों रहा है क्योंकियाद यह 20% आपने लिखा है यहां बहुत च्छोटा सब लिख रहा है तो आपके यहां number format भी है यह आपका यह भी है तो उसके लिए क्या कर सकते हैं कि आप यहां right click करके change street chart type पे click कर दे यहीं पे आप यहां पे देसे कि मैंने अगर target में secondary access होगा click करेंगे यहां देखिए इसका secondary access यहां पर जब भी secondary access यूज करेंगे तो एक तरह का चार्ट से लिक्कत होगा क्योंकि देखिए ओवर्लैप कर रहा है तो इसमें एक काम हो गाज़ते कि आप यहां पे फॉर्मिन चार्ज जबीद में जाके जो इसकी अब इससे एक चार्ट में जाके इसको आप जहें लाइन चार्ट में तनवार्ड कर दीजिए आपका लाइन चार्ट में हो जाएगा अब इससे एक चीज और आप सेक्षा कि क्या हम एक दो तुरह के चार्ट इस्तमाल कर सकते हैं और मालें इस पीछे स्रीच को एक अलग फॉर्मेट में करना हो तो जैसे करेंगे पर आप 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 अ इंसर्ट इस पर आप चार्ट आपको मिल सकती हु इस पो इस्तिमाल तरशी के बिए पो आप और मुझे ये चिरांगेट इसको लाइन चार्ट करना है । इसमें राइट क्लिक करें और यहां पिया और छेंट री चार्ट तयाएं और अपने चार्ड के एक्सिस को तो यहां से आप करें, चेंज कर सकते हैं, मैंने गलती कर दिया, इसको यहां पे एक्सिस लें, यहां पे हम लेंगे, लाइन चार्ट, यहां कोई और चार्ट भी ले सकते हैं, तो लेकि चार्ट उसके लिए उस डेटाइट लेशुटेबल है या नहीं है, उस पे डिपेंड अब चली हे पार और चार्ट में एक बंग देख लेते हैं, तक कि हम कल से उस पे यहां पर हो सकें अततको करोण आपका इस द कोलम चाट में उसके बाद आपका इस द माम होता है इसके बाद आपके जिए ये रया आपका इस द बात करिम चाट होता है इसके बाद यहां पर हम बात करें हिस्ट्रोग्राम चार्ट है यहां से इस्ट्रोग्राम चार्ट है इसको हम लोग बोलते हैं इसको हम लोग स्टॉप चार्ट भी कहते हैं उसके बाद यहां पर सामने स्कैटर चार्ट आता है इसके लाइनिंग कर देंगे तो यह आपको लाइनिंग में ली दिखेगा इसके बाद यहां पर आपको वाटरफॉल चार्ट होता है वाटरफॉल ले सकते हैं इस्टॉप चार्ट होते हैं स्टॉप चार्ट होते हैं स्टॉप चार्ट होते हैं इससे बाद यूज़ बहुत कम होता है तो फिल्हाल आपको क्या करें जितने भी तुरह के चार्ट्स हैं, सारे चार्ट्स के ऊपर आप एक प्रासा अपनी प्रैक्टिस कलें, फिर हम तल से बात करेंगे चार्ट्रिक्स के वारे में, कि चार्ट्रिक्स के वारे में, कि चार्ट्रिक्स है वो क्या क्या है, और बाकी किस तरह के रेटा ने कौन से चार्ट का यूज़ किया जाता है तो तीन क्लासे आपके जो चलेगी जो आपका